अस्सलाम वालेकुम बच्चों, खुश रहें और अपना ख्याल रखें। आज मैं आपको पढ़ाऊँगी तंज़ मज़ा और पतरस बुखारी के लिखी हुई तंज़ मज़ा सवेरे जो कल आँख मेरी खुली। इस मजमून में काहिलों और दिल ना लगाकर पढ़ने वालों पर तंज़ किया गया है और हमें गौर फ़िक्र करने की तरगीब दी गई है कि हम कैसे अपना कीमती कीमती वक्त ज़ाया कर रहे हैं। बच्चों, सुबह सादिक उठने की आदत डालें, नमाज़ पढ़ें, मुताला करें, अपने ऊपर गौर फ़िक्र करें, अच्छी आदत अपनाएँ, क्योंकि दुनिया में वही लोग कामयाब होते हैं जो वक्त की कदर करते हैं और वक्त पर अपना काम करते हैं। आज आप वक्त की कदर करें, कल वक्त आपकी कदर करेगा। तो आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तंज़ मज़ा। लुग़त में तंज़ के माने ताना के हैं। अदबी इस्तिलाह में इस लफ्ज़ के लिए हिजू या तनक़ीस और आम बोलचाल में तमस्खर और लान तान वगैरह का इस्तेमाल किया जाता है। तंज़ माने होता है किसी को तंज़ करना और मज़ा यानी खुश असलूबी के लिए किया जाता है, हंसी मजाक जिसे हम कहते हैं। तो तंज़ करने का मतलब ये नहीं कि हम किसी को दिल को दुखाएं, किसी को हर्ट पहुंचाएं, किसी को तकलीफ़ पहुंचाएं। तंज़ इसलाह के लिए किया जाता है, किसी की इसलाह के लिए, किसी की बुरी आदत को अच्छी आदत में बदलने के लिए तंज़ किया जाता है। तो अदबी माने में, लुग़त में तंज़ के माने क्या होता है? ताना के हैं। और अदबी इस्तिलाह में इस लफ्ज़ के लिए हिज्जू, हिज्जू यानी बुराई या तनक़ीस या तनकीद, और आम बोलचाल में इसमें तमस्खर यानी मस्खरेपन कह सकते हैं इसको, और लान तान वगैरह का इस्तेमाल किया जाता है। मगर इन तमाम इस्तिलाहों में तंज़ ही एक ऐसा लफ्ज़ जो है जो अंग्रेज़ी ज़बान के सटायर की सही अक्कासी करता है। सटायर मैंने में क्या होता है? हिज्जू होता है और तंज़िया तहरीर होता है। तो सही माने में जो एक लफ्ज़ निकल कर आता है वो तंज़ ही आता है, जो इसके सही माने की अक्कासी करता है। इसके लिए उर्दू अदब में यही इस्तिलाह राइज है। अपने मकसद के एतबार से सच्चा और अच्छा तंज़ इसलाह की गर्ज़ से किया जाता है। इससे किसी को तकलीफ़ पहुंचाना मकसूद नहीं होता है। और सही माने में इसका जो मकसद है तंज़ मज़ाह का, इसका मकसद यही है कि किसी की इसलाह करें, और इससे मकसद बिल्कुल ये नहीं है कि किसी के दिल को तकलीफ़ पहुंचे, किसी को हर्ट करें हम और किसी को किसी का मजाक उड़ाएं।
मज़ाह खुश तबी को कहते हैं। लुग़त में इसके माने यही हैं। लुग़त में इसके यही माने दर्ज हैं। अंग्रेज़ी में इस लफ्ज़ को ह्यूमर कहा जाता है। तंज़ की तरह मज़ाह की भी कई किस्में हैं। बेहतरीन मज़ाह वो है जिसमें लताफ़त और शाइस्तगी हो, फक्कड़पन ना हो। मज़ाह शगुफ्तगी मतलब खुश तबी यानी हँसी मजाक। तो यहाँ पर मज़ा किसको कहा गया? हँसी मजाक को कहा गया और लुग़त में यही इसका माने भी दर्ज है। और अंग्रेज़ी में इस लफ्ज़ को क्या कहते हैं? अंग्रेज़ी में इस लफ्ज़ को ह्यूमर कहते हैं। और यानी ह्यूमर का माने होता है मज़ा या शगुफ्तगी। शगुफ्तगी यानी खुशी वाली बात, हँसी मजाक वाली बात। तंज़ की तरह मज़ा भी, मज़ा की भी कई किस्में हैं। बेहतरीन मज़ा वो है जिसमें लताफ़त यानी नाजुक पना होना चाहिए, शाइस्तगी यानी तहज़ीब अखलाक के साथ होना चाहिए और इसमें फक्कड़पन ना होना चाहिए। उर्दू अदब में तंज़ मज़ाह को अमूमन इजहार का एक ही असलूब समझा जाता है। असलूब यानी तरीक़ा। तो उर्दू अदब में तंज़ मज़ाह को अमूमन एक ही तरीक़ा समझा जाता है, दोनों को एक ही में मिलाकर लिखा जाता है, लेकिन हकीकतन ऐसा नहीं है। दोनों की अलग अलग पहचान है, जबकि ऊपर की गुफ्तगू से वाज़ेह हो चुका है। अलबत्ता ये ज़रूर है कि उर्दू के बेशतर लिखने वालों ने तर्ज़ मज़ाह को एक ही धागे में पिरोकर पेश किया है। दोनों अलग अलग चीज़ है। तंज़ किसी के लिए इसलाह के लिए किया जाता है और मज़ाह हँसी मजाक के लिए किया जाता है, लेकिन हँसी मजाक में भी फक्कड़पन ना हो, शाइस्तगी हो, तहज़ीब हो, अखलाक हो, तहज़ीब अखलाक के साथ हो। उर्दू अदब में तंज़ मज़ाह की रवायत बहुत पुरानी है। सत्रहवीं सदी के आखिरी दौर में जब दिल्ली के शायर उर्दू ज़बान को शेर व शायरी के लायक नहीं समझते थे और फ़ारसी में उर्दू के पेवंद लगाकर तफ़न्नन तबा के लिए कुछ कह लिया करते थे। उर्दू अदब में जो है तंज़ मज़ाह की रवायत बहुत पुरानी है और सत्रहवीं सदी के आखिरी में जब दिल्ली के शायर उर्दू ज़बान को शेर व शायरी के लायक नहीं समझते थे, उस वक्त फ़ारसी में ज़्यादा शेर व शायरी होता था, तो क्या करते थे? उर्दू के पेवंद लगाकर तफ़न्नन यानी हज़ाक हँसी मजाक के लिए, दिल लगी और तफरी के लिए, तफ़न्नन माने होता है दिल लगी और तफरी के लिए क्या करते थे? कुछ कह लिया करते थे। तो तंज़ मज़ाह की इब्तिदा हुई। इसी ज़माने में जाफ़र ज़ेटली नाम के एक शायर गुज़रे हैं, जिन्हें उर्दू तंज़ मज़ाह का पहला बाकायदा शायर कहा जाता है। जाफ़र ज़ेटली के शायरी में तंज़ का अंसर ज़्यादा है और इनका तंज़ बड़ा दिल दुखाने वाला होता है। अब जाफ़र ज़ेटली जो शायर हैं तो उर्दू के तंज़ मज़ाह के पहले बाकायदा शायर जाने जाते हैं, लेकिन उनके तंज़ में क्या होता है? दिल दुखाने वाला अंसर है। वो एक बागी और इनकलाबी शायर थे। इनकी मज़ाह में भी दिल खुश दिली की जगह फक्कड़पन और मजाक करने से ज़्यादा मजाक उड़ाने वाला अंदाज़ मिलता है। जबकि हमें बताया गया कि तंज़ मज़ा में मजाक नहीं उड़ाना है, फक्कड़पन नहीं हो और किसी का दिल दुखाने वाली बात नहीं हो। लेकिन जाफ़र जेटली के जो था उनका तंज़ मज़ा, उसमें क्या था? फक्कड़पन भी था और मजाक करने से ज़्यादा क्या था उनका? मजाक उड़ाने वाला अंदाज़ था। इस एतबार से उन्हें उर्दू का बड़ा तंज़ मज़ाह गो तो नहीं कहा जा सकता, मगर वो पहले बाकायदा शायर ज़रूर हैं। इनके बाद के कई शुरा के यहाँ तंज़ मज़ाह के अनासर पाए जाते हैं, जिनमें मीर, सौदा और ghalib के नाम ख़ास तौर पर लिए जा सकते हैं। ghalib के कलाम में शोख़ी के साथ साथ गहरा तंज़ मिलता है। ghalib के कलाम में भी शोख़ी भी है और उनके कलाम में गहरा तंज़ मिलता है। ghalib के नसर में भी जिसका ज़्यादा हिस्सा ख़ुतूत पर मुश्तमिल है, शोख़ी और मज़ाह के आला तरीन नमूने पाए जाते हैं। ghalib ने ख़ुतूत बहुत सारे लिखे हैं और उनके ख़ुतूत में शोख़ी भी है और मज़ा भी है। इनके बाद भी कई लोगों ने ये रविश इख्तियार की, यानी कई लोगों ने ये रास्ता इख्तियार किया, मगर ये सभी इनफरादी कोशिशें थी, ये सब अलग अलग कोशिशें थी। उर्दू में तंज़ मज़ाह का बाकायदा आगाज़ लखनऊ के हफ्तावार अखबार अवध पंज के इजरा से हुआ। यानी उर्दू में जो तंज़ मज़ाह का बाकायदा आगाज़ हुआ तो वहाँ कहाँ से हुआ? लखनऊ के हफ्तावार अखबार। अब हफ्तावार अखबार आता था, उसका नाम अवध पंज था, वो जारी हुआ और उसी में बाकायदा तंज़ मज़ाह का तंज़ मज़ाह की शुरुआत हुई। ये अखबार मुंशी सज्जाद हुसैन ने जारी किया था। ये सब छोटी छोटी बातें हैं जो आपको एक नंबर के क्वेश्चन में आ सकते हैं कि हफ्तावार अखबार कहाँ से शुरू हुआ था, लखनऊ से शुरू हुआ था, अखबार का क्या नाम था, अवध पंज था, और अखबार किसने शुरू किया था, तो अखबार मुंशी सज्जाद हुसैन ने जारी किया था और इससे उर्दू के कई अहम लिखने वाले वाबिस्ता थे। तंज़ मज़ाह की तारीख़ में शायर की हैसियत से अकबर इलाहाबादी, मजीद लाहौरी, ज़रीफ़ लखनवी, सैयद मोहम्मद जाफरी और दिलावर फिगार के नाम मशहूर हैं। नसर निगारों में मुंशी सज्जाद हुसैन, पंडित रतननाथ सरशार, अब्दुल मजीद सालिक, चिराग हसन हसरत, शौकत थानवी, पितरस बुखारी, मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग, मिर्ज़ा अजीम बेग चुख्ताई, मुल्ला रमूज़ी, इब्राहिम जलीस, कन्हैया लाल कपूर, फ़िक्र तौनसीवी, इब्न इंशा, कर्नल मोहम्मद ख़ां, फरहत काकोरी, तखल्लुस भोपाली, मुशफ़िक़ ख्वाजा, यूसुफ नाजिम और मुज्तबा हुसैन के नाम मारूफ हैं। ये सब क्या हैं? तंज़ मज़ाह है निगार है, तंज़ मज़ाह निगार है जो अवधपन से जुड़े हुए थे।
अब आइए, जो इनके मुसन्निफ़ है पितरस बुखारी, पहले उनकी हालत ज़िंदगी पढ़ेंगे और उनकी लिखा हुआ पढ़ेंगे, जो उन्होंने लिखा SAVERE JO KAL AANKH MERI KHULI, वो पढ़ेंगे। पितरस बुखारी के पैदाइश अठारह सौ अंठानवे ईस्वी में हुई और इनका इंतकाल उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में हुआ। सैयद अहमद शाह बुखारी असल नाम था। इसका असल नाम, इनका असल नाम क्या था? सैयद अहमद शाह बुखारी। पितरस बुखारी के कलमी नाम से मशहूर थे और पितरस बुखारी के कलमी नाम से मशहूर थे, यानी जो लिखते थे पितरस बुखारी के नाम से वो लिखते थे। गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में अंग्रेज़ी के उस्ताद की हैसियत से मुलाजमत का आगाज़ किया। इसके बाद ऑल इंडिया रेडियो के डायरेक्टर जनरल मुकर्रर हुए। तक़सीम वतन के बाद वो अक़वाम मुत्तहिदा से वाबस्ता हुए और एक बुलंद अहदे पर फ़ायज़ हुए। पितरस बुखारी उर्दू के बेहतरीन मज़ाह निगारों में शुमार होते हैं। उन्होंने लिखा तो बहुत कम, लेकिन जो भी लिखा बहुत अच्छा लिखा। पितरस बुखारी जो हैं उर्दू के बेहतरीन मज़ाह निगारों में शुमार होते हैं और उन्होंने जो कुछ भी लिखा कम लिखा, लेकिन जो लिखा बहुत अच्छा लिखा। उनके मज़ाहिया मज़ामीन का मजमुआ मज़ामीन पितरस दस मज़ाहिया मज़ामीन पर मुश्तमिल है, लेकिन मेयार के एतबार से उर्दू तंज़ मज़ाह की तारीख़ में इस किताब को एक बुलंद मर्तबा हासिल है। इन्होंने एक किताब लिखी है मज़ामीन पितरस, इसमें दस मज़ाहिया मज़ामीन शामिल है, लेकिन ये उर्दू की तंज़ मज़ाह की तारीख़ में इस किताब को क्या है, बुलंद मर्तबा हासिल है। पितरस के मज़ामीन पर अंग्रेज़ी मज़ाह की गहरी छाप है। इसके साथ साथ इनकी ज़बान में उर्दू अदब, ख़ासकर शायरी की शगुफ्तगी और शाइस्तगी और आलमाना नसर की शान भी पाई जाती है। पितरस के मज़ामीन पर क्या है, अंग्रेज़ी मज़ाह की गहरी छाप है और इसके साथ उनकी ज़बान में जो है उर्दू अदब, ख़ासकर शायरी की शगुफ्तगी और शाइस्तगी, यानी बिल्कुल अखलाक से, शाइस्तगी से, खूबसूरती से वो लिखते हैं। कुछ भी लिखते हैं तहज़ीब के साथ लिखते हैं। उनकी तहरीर में शोख़ी, रवानी और बेसाख्तगी है। सीधी सादी बात से मज़ाह पैदा करना, लफ्ज़ों के उलट फेर से नए जुमले तैयार करना और ख़ुद को मज़ाह का निशाना बनाकर दूसरों को हंसने का मौका देना उनका ख़ास अंदाज़ है। वो जो मज़ाह पैदा मज़ाह जो लिखते हैं तो वो अपने ऊपर अपने को तंज़ का निशाना बनाते हैं और लोगों को हंसने का मौका देते हैं। उनकी तहरीर को खालिस मज़ाह का नाम देना सही नहीं है। वो अक्सर आम इंसानी कमज़ोरियों को तंज़ का निशाना बनाते हैं।
उनकी जो तहरीर है उसमें सिर्फ मज़ा नहीं है, बल्कि वो क्या करते हैं, इंसान की जो कमज़ोरी है, छोटी छोटी कमज़ोरियों को क्या करते हैं वो उसको तंज़ का निशाना बनाकर उस पर लिखते हैं। उनका कमाल ये है कि वो तलख़ी का एहसास पैदा किए बगैर तंज़ का वार कर जाते हैं। तलख़ी का एहसास भी पैदा नहीं होता है इंसान के अंदर, इंसान के पढ़ के अजीब सा लगता भी नहीं है कि पता नहीं कितना ज़्यादा तलख़ी है इसमें। बिल्कुल इंसान मुस्कुराता ही रहता है पढ़कर और सारी बात भी हो जाती है और उसे तलख़ी का एहसास भी नहीं होता है। आइए आगे देखते हैं। SAVERE JO KAL AANKH MERI KHULI, ये क्या है? ये एक इंशाइया है। किनका लिखा हुआ है? पतरस बुखारी का लिखा हुआ है। तो पतरस बुखारी के बारे में हमने पढ़ लिया, अब उनका लिखा हुआ इंशाइया पढ़ते हैं। SAVERE JO KAL AANKH MERI KHULI। गिदड़ की मौत आती है तो शहर की तरफ भागता है। हमारी जो शामत आई तो एक दिन अपने पड़ोसी लाला कृपा शंकर जी ब्रह्मचारी से बरसबील तस्किरा कह बैठे कि लाला जी इम्तिहान के दिन करीब आए जाते हैं, आप सहर खेज हैं, ज़रा हमें भी जगह सुबह जगा दीजिएगा। आप इनका पढ़िए। यानी लाला जी से क्या होता है, बात कर रहे थे और तस्करे के तौर पर बातों बातों में कह दिया हमने कि इम्तिहान के दिन करीब आ रहे हैं, आप सहर खेज़ हैं, यानी आप सुबह सवेरे उठ जाते हैं, तो ज़रा हमें भी जगा दीजिएगा। वो हज़रत भी मालूम होता है भूखे बैठे थे। दूसरे दिन उठते ही उन्होंने हमारे दरवाजे पर मुक्केबाजी शुरू कर दी। कुछ देर हम समझें कि ख्वाब है, अभी से क्या फ़िक्र करना, जब जागेंगे लाहौल पढ़ लेंगे। लेकिन गोलाबारी लम्हा बलम्हा तेज़ होती गई और साहब जब कमरे की चौबी दीवारें लरज़ने लगीं, सुराही पर रखा हुआ गिलास जल तरंग की तरह बजने लगा और दीवार पर लटका हुआ कैलेंडर पेंडुलम की तरह हिलने लगा तो बेदारी का कायल होना पड़ा। अब हुआ क्या कि हमने तो उनको कह दिया कि साहब लाला जी हमें सुबह जगा दीजिएगा, लेकिन उन्होंने क्या किया कि सुबह सुबह हमें जगा दिया और इस तरह जगाया कि दरवाजे पर मुक्केबाजी शुरू कर दी। दरवाजे पर मुक्केबाजी शुरू कर दी। कुछ देर हम समझते रहे कि अरे अभी किसे कहाँ जाएंगे, जागेंगे, लाहौल पढ़ लेंगे जब जागेंगे। लेकिन ऐसा हुआ कि लम्हा बलम्हा कमरे की जो है दीवारें भी लरज़ने लगी, सुराही पर रखा हुआ गिलास जल तरंग की तरह बजने लगा। जल तरंग कहते हैं प्याली में भरा पानी होता है जिसको किसी हल्की सी छड़ी से ज़रब लगाकर बजाया जाता है, उससे एक रोशनी निकलती, उससे एक आवाज़ निकलती है, खूबसूरत आवाज़, वो जल तरंग होती है। और उसके बाद क्या हुआ कि दीवार पर लटका हुआ कैलेंडर भी पेंडुलम की तरह हिलने लगा, यानी दीवार घड़ी के जो सुई होती है, उसका जो लटकन होता है वो भी बिल्कुल हिलने लगा। तो बेदारी का कायल होने पड़ा, यानी कि हमको जागना पड़ा। मगर अब दरवाज़ा है कि लगातार खटखटाया जा रहा है। मैं क्या मेरे आबो आबो अजदाद की रूहें और मेरी किस्मतें ख्वाबीदा भी जाग उठी। अब मैं क्या जागता कि मेरी जो आबो अजदाद यानी जो मेरे बाप दादा मर चुके हैं, उनकी रूहें भी जाग गई और मेरी किस्मत जिस ख्वाबीदा किस्मत ख्वाबीदा यानी सोई हुई किस्मत भी जाग उठी। बेहतरी आवाज़ दे, आवाज़ें देता हूँ अच्छा अच्छा थैंक यू जाग गया हूँ, बहुत अच्छा नवाजिश हाँ जनाब है कि सुनते ही नहीं। अब मैंने क्या किया कि बहुत उनको थैंक यू कहा कि मैं जाग गया हूँ, जाग गया हूँ, लेकिन क्या है, जनाब सुनते ही नहीं है। खुदाया किस आफत का सामना है, ये सोए हुए को जगा रहे या मुर्दे को जिला रहे हैं। अभी सोच रहे हैं कि या अल्लाह कैसे आदमी को हम बोल दिया कि ये क्या कर रहे हैं, सोए हुए को जगा रहे हैं कि मुर्दे को जिला रहे हैं। और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी तो वाजिब वाजिबी तौर पर हल्की सी आवाज़ में कुम कह दिया करते होंगे, ज़िंदा हो गया तो हो गया, नहीं तो छोड़ दिया। अब ये सोच रहे हैं मुसन्निफ़ कि ऐसा थोड़ी होता है कि एकदम पीछे पड़ जाते हैं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने मुर्दे को जिलाने की कुव्वत दी तो, तो वो भी तो वाजिबी तौर पर क्या कहते होंगे, कुम कह दिया करते होंगे। और मुर्दा जाग जाता है, ऐसा थोड़ी कि लठ मार कर पीछे पड़ जाते हैं कि एकदम जाग ही जाओ, ज़िंदा हो ही जाओ। मुर्दे के पीछे लठ लेकर थोड़े ही पड़ जाते हैं, तोहफे थोड़े ही दागते थे। ये हमसे कैसे हो सकता था कि उठकर दरवाजे की चटखनी खोल देते। पेशतर हिस्से के बिस्तर से बाहर निकलें, दिल को जिस कदर समझाना बुझाना पड़ता है उसका अंदाज़ा बस अहले ज़ौक़ ही लगा सकते हैं। अब ये मुसन्निफ़ बता रहे हैं कि जिस तरह अहले ज़ौक़ है यानी शौक़ वाले लोग हैं, अदब का ज़ौक़ रखने वाले लोग हैं, लोग ऐसे थोड़ी उठ जाते हैं बिस्तर से, बड़ा सोच समझ कर उठते हैं। आखिरकार जब लैंप जलाया और उनको बाहर से रोशनी नज़र आई तो तूफ़ान थपा, यानी तब वो रुके। अब जो हमने खिड़की और रोशन दान में से चारों तरफ देखा और बुज़ुर्गों से सुबह काज़िब की जितनी निशानियाँ सुनी थी उनमें से एक भी नज़र ना आई तो फिक्र सा हो गया कि आज सूरज ग्रहण ना हो। समझ में नहीं आया तो पड़ोसी को आवाज़ दी, लाला जी लाला जी। जवाब आया हूँ। मैंने कहा आज क्या बात है कि अंधेरा अंधेरा सा है। कहने लगे तो और क्या, तीन ही बजे हैं, सूरज निकल आए। सुबह काजिब कहते हैं यानी सुबह के थोड़े पहले को। एक सुबह सादिक होता है जो हल्की रोशनी आ जाती है सुबह की, लेकिन उससे पहले जो होता है थोड़ा हल्का अंधेरा रोशनी, उसे सुबह काजिब कहते हैं। तो मुसन्निफ़ कह रहे हैं कि ये तो बहुत अंधेरा, ऐसा तो नहीं कि सूरज ग्रहण हो गया। तो उन्होंने क्या किया, पड़ोसी को आवाज़ देकर पूछा तो पड़ोसी ने क्या कहा कि अभी तो तीन ही बजे हैं।
तीन बजे का नाम सुनकर होश उड़ गए। चौंक कर पूछा, क्या कहा तुमने, तीन बजे हैं? कहने लगे, तीन तो नहीं, कुछ सात साढ़े मिनट ऊपर हैं। अब मुसन्निफ़ सोच रहे हैं कि या अल्लाह, हमने तीन बजे थोड़े उठाने के लिए कहा था कि तीन बजे भोरी में उठा दीजिएगा। मैंने कहा, अरे ओ कमबख्त खुदाई फौजदार बदतमीज़ कहीं के, मैंने तुझसे ये कहा था कि सुबह जगा देना या ये कहा था कि सिरे से सोने ही ना देना। खुदाई फौजदार किसे कहते हैं? ऐसा शख्स जो दूसरे के काम में खामखा और बेदखल दे। तो मैंने ऐसा तो नहीं कहा था कि आप मुझे रात से सोने ही नहीं दे सिरे से। तीन बजे जागना भी कोई शराफत है? हमें तो हमें तूने कोई रेलवे गार्ड समझ रखा है। तीन बजे हम उठ सका करते तो आज दादा जान के मंजूर नज़र ना होते। तीन बजे उठकर तीन बजे उठकर हम जिंदा रह सकते हैं? अमीर ज़ादे हैं, कोई मजाक है? लाहौल वला कुव्वत। दिल तो चाहता था कि अदम तशद्दुद को खैर बात कह दूं, मगर फिर ख्याल आया कि बनू नुए इंसान की इसलाह का कई का ठेका तो कोई हमने ले नहीं रखा है। अदम तशद्दुद कहते हैं, तशद्दुद कहते हैं मारपीट को, और अदम तशद्दुद यानी बग़ैर मारपीट, यानी किसी चीज़ को बग़ैर खून खराबा किए हासिल करना। तो यह क्या हो गया, अदम तशद्दुद। तो मैंने सोचा कि अरे मैंने क्यों पूरी बनी नू यानी कि पूरी इंसान का क्या है, हमने इसलाह का सही करने का ठेका तो लिया नहीं है। हमें अपने काम से गरज लैंप बुझाया और बड़बड़ाते हुए फिर सो गए, और फिर हस्ब मामूल नहायत इत्मीनान के साथ भले आदमियों की तरह दस बजे उठे। बारह बजे तक मुंह हाथ धोया और चार बजे चाय पीकर ठंडी सड़क की सैर को निकल गए। शाम को वापस होटल में वारिद हुए, यानी नमूदार हुए, यानी पहुँचे। शाम का अरमान अंगेज़ वक्त, हवा भी नहायत लतीफ़ थी, तबीयत भी ज़रा मछली हुई थी। हम ज़रा तरंग में गाते हुए कमरे में दाखिल हुए कि इतने में एक पड़ोसी की आवाज़ आई, मिस्टर। हम इस वक्त ज़रा चुटकी बजाने ही लगे थे, बस उंगलियां वहीं पर रुक गईं और कान आवाज़ की तरफ लग गए। इरशाद हुआ, आप गा रहे हैं? ज़ोर आप पर था, आप पर। मैंने कहा, अजी मैं किस लायक हूँ, लेकिन खैर फरमाइए। बोले, ज़रा वो मैं डिस्टर्ब होता हूँ। बस साहब, मौसीक़ियत की रूह हम में फ़ौरन मर गई। दिल ने कहा, ओ ना बेकारा इंसान, देख पढ़ने वाले यूं पढ़ते हैं। साहब, खुदा के हुजूर में गिड़गिड़ा कर दुआ मांगी कि खुदाया हम भी अब बाकायदा मुताला शुरू करने वाले हैं, हमारी मदद कर और हमें हिम्मत दे। आंसू पोछे, दिल को मजबूत करके मेज़ के सामने आ बैठे।
दांत पीस लिए, नेकटाई खोल दी। नेकटाई यानी नेक यानी गर्दन और टाई यानी गर्दन की टाई खोल दी, आस्तीनें चढ़ा दी, लेकिन कुछ समझ में ना आया कि करें क्या। सामने सुर्ख, सब्ज़, जर्द सभी किस्म की किताबों का अंबार पड़ा था। अब उनमें से कौन सी पढ़ें? फैसला ये हुआ कि पहले किताबों को तरतीब से मेज़ पर लगा दें, यानी एकदम सजा कर लगा दें। बाकायदा मुताले की पहली मंजिल यही है। बड़ी तख्ती की किताबों को अलहदा रख दिया, छोटी तख्ती की किताबों को साइज़ के मुताबिक अलग खड़ा कर दिया, यानी बड़ी तख्ती यानी बड़े साइज़ की किताबों को अलग रखा और छोटी जो साइज़ की किताब है उसको अलग रखा। एक नोट पेपर पर किताब के सफ़ों की तादाद को दोनों की तादाद पर मुनक़सिम किया, यानी एक सफ़े पर जितनी किताब थी सबके तादाद को तकसीम किया। साढ़े पाँच सौ जवाब आया, लेकिन इज़्तिराब की क्या मजाल जो चेहरे पर ज़ाहिर होने पाए। अब साढ़े पाँच सौ क्या जवाब आया कि रोज़ सफ़ा पढ़ना साढ़े पाँच सौ, लेकिन इज़्तिराब यानी बेचैनी, परेशानी चेहरे पर बिल्कुल नज़र नहीं आई। दिल में कुछ थोड़ा सा पछताए कि सुबह तीन ही बजे क्यों ना उठ बैठे, लेकिन कम ख्वाबी की तब्बी पहलू पर गौर किया तो फ़ौरन अपने आप पर मलामत की। कम ख्वाबी यानी कम नींद की तब्बी पहलू यानी डॉक्टरी डॉक्टरी एतबार से गौर किया कि कम सोने के क्या क्या परेशानियाँ होती हैं। तो आखिरकार इस नतीजे नतीजे पर पहुँचे कि तीन बजे तो लघु बात है, तीन बजे तो बल्कि फिजूल बात है, अलबत्ता पाँच छः सात बजे के करीब उठना नहायत माकूल होगा। सेहत भी कायम रहेगी और इम्तिहान की तैयारी भी बाकायदा होगी। हम खुरमा व हम सवाब, यानी हम खुरमा हम सवाब एक कहावत है, यानी किसी मजलिस में जाते हैं जब तो वहाँ क्या होता है, खुरमा भी खाने के लिए मिलता है और सवाब भी मिलता है। तो ये क्या होता है, एक पंथ दो काज, इसे यही समझ लीजिए कि एक बार में दो काम हो जाए। ये तो हम जानते हैं कि सवेरे उठना है तो जल्द ही सोना चाहिए। खाना बाहर ही खाए थे, बिस्तरे में दाखिल हो गए। चलते चलते ख्याल आया कि लाला जी से जगाने के लिए कहीं ना दें, यूँ तो हमारी क़ुव्वत इरादी काफ़ी ज़बरदस्त है, यानी सोचने की क़ुव्वत जो है मेरे अंदर बहुत ज़बरदस्त है, जब चाहे उठ सकते हैं, लेकिन फिर भी क्या हर्ज है। डरते डरते आवाज़ दी, लाला जी। उन्होंने पत्थर खींच मारा, यस। हम और भी सहम गए कि लाला जी कुछ नाराज़ मालूम होते हैं। तुतला के दरख्वास्त की कि लाला जी सुबह आपको बड़ी तकलीफ़ हुई, मैं आपका बहुत ममनून हूँ, कल ज़रा मुझे छः बजे यानी जिस वक्त छः बजे। जवाब नदारत। मैंने फिर कहा, जब छः बज चुके, सुना आपने? चुप।
लाला जी, कड़कती हुई आवाज़ ने जवाब दिया, सुन लिया, छः बजे जगा दूँगा। हमने कहा अच्छा ये बात है। तौबा खुदा, किसी को मोहताज ना करे। लाला जी आदमी बहुत शरीफ हैं। अपने वादे के मुताबिक दूसरे दिन सुबह छः बजे उन्होंने दरवाजे पर घूंसों की बारिश शुरू कर दी। उनका जगाना तो महज एक सहारा था। हम खुद ही इंतज़ार में थे कि ये ख्वाब ख़त्म होने बोले तो अभी जागते हैं। वो ना जगाते तो मैं खुद ही एक दो मिनट के बाद आंखें खोल देता। बहर सूरत, जैसा कि मेरा फ़र्ज़ था, मैंने उनका शुक्रिया अदा किया और उन्होंने इस सूरत में कबूल किया कि गोलाबारी बंद कर दी। अब ये एक तरह से तंज है। लाला जी दरवाज़ा खटा, खटखटा रहे तो उन्होंने क्या लिखा है कि उन्होंने दरवाजे पर घूसों की बारिश शुरू कर दी। ये सब तंज लिख रहे हैं। और अपने अपने ऊपर भी तंज कर रहे हैं कि ये तो मैं क्या सोच रहा हूँ कि मैं तो उठ ही रहा था। अब सोच रहा था कि ये ख्वाब ख़त्म हो ले तो अभी जागते हैं। वो ना भी जगाते तो मैं खुद ही एक दो मिनट में आंखें खोल देता। इसके बाद वाक़यात ज़रा बहस तलब है, तलब से हैं और उनके मुतालिक रिवायात में ज़रा इख्तलाफ है, यानी अलग अलग है, मुख्तलिफ़ है। बहरहाल इसका तो मुझे यकीन है और मैं कसम भी खा सकता हूँ कि आंखें मैंने खोल दी थी। फिर ये भी याद है कि एक नेक और सच्चे मुसलमान की तरह कलमा शहादत भी और ये भी याद है कि उठने से पहले दिबाचे के तौर पर एक आध करवट भी ली। अब उनके क्या बोल रहे हैं मुसन्निफ कि हमको याद है कि मैंने आंखें खोल ली थी, कलमा शहादत भी पढ़ ली थी और दिबाचे के तौर पर यानी किताब का जो शुरुआत पहला पेज होता है उसमें जो किताब के बारे में लिखा होता है नोट, तो वो दिबाचा उसे कहा जाता है, यानी कि उठने के पहले एक दो करवट मैंने ले ली थी और फिर का नहीं पता, शायद लिहाफ ऊपर से उतार दिया या शायद सर को इसमें लपेट लिया या शायद खांसा कि खुदा जाने खराटा लिया। ये यकीनी हमारे कि दस बजे हम बिल्कुल जाग रहे थे, लेकिन लाला जी के जगाने के बाद और दस बजे से पेशतर खुदा जाने हम पढ़ रहे थे या शायद सो रहे हो। बहर सूरत ये नफ्सियात का मसला है जिसमें ना आप माहिर है ना हम। क्या पता लाला जी ने जगाया ही दस बजे हो या उस दिन छः देर में बजे हों। खुदा के कामों में हम आप क्या दखल दे सकते हैं। लेकिन हमारे दिल में दिन भर ये शुबा रहा कि कसूर कुछ अपना ही मालूम होता। जनाब शराफत मुलाहिज़ा हो, महज इस शबे की बिना पर सुबह से शाम तक ज़मीर की मलामत सुनता रहा। और मुसन्निफ़ अपने आप को तंज कर रहे हैं कि जनाब हम तो दस बजे तक सो रहे थे, लेकिन पता नहीं सो रहे थे जाग रहे थे, यानी अपने इतने अपने आप को शरीफ बन रहे हैं कि मैं तो सुबह से शाम तक मेरी जो ज़मीर की मलामत वो मैं सुनता रहा और अपने आप को कोसता रहा, मगर लाला जी से हंस हंस कर बातें की, उनका शुक्रिया अदा किया और इस ख्याल से कि उनकी दिल शिकनी ना हो हर दर्जा की तमानियत की, ज़ाहिर की कि आपकी नवाजिश से मैं सुबह का सुहाना और रूह अफ़ज़ा वक्त बहुत अच्छी तरह सर्व किया। यानी उन्होंने उनकी बहुत शुक्रिया अदा किया और क्या बोला मुसन्निफ़ ने लाला जी को कि आपकी वजह से मैंने सुबह का सुहाना रूह अफ़ज़ा वक्त, यानी सुबह का जो खूबसूरत है और रूह को खुश करने वाला जो वक्त होता है सुबह का, बहुत अच्छे से मैंने खर्च किया। आज भी और दोनों दिनों की तरह दस बजे उठता। लाला जी सुबह के वक्त दिमाग क्या साफ़ होता है, जो पढ़ो खुदा की कसम फ़ौरन याद हो जाता है। भाई खुदा ने सुबह भी क्या अजीब चीज़ पैदा की है, यानी अगर सुबह के बजाय शाम हो जाया करती तो दिन की क्या बुरी तरह कटा करता। लाला जी ने हमारी इस जादू बयानी की दाद यूँ दी कि आप पूछने लगे तो मैं आपको छः बजे जगा दिया करूँ ना? मैंने कहा हाँ हाँ ये भी कोई पूछने की बात है, बेशक। शाम के वक्त आने वाली सुबह के मुताले के लिए दो किताबें छांट कर मेज़ पर अलहदा रख दी। अब शाम के वक्त क्या किया उन्होंने? सुबह के मुताले के लिए दो किताबें छांट कर रख दी। कुर्सी को चारपाई के नज़दीक सरका लिया और कोट और गुलबंद को कुर्सी के पुश्त पर आवाज़ा कर दिया, यानी कुश्ती के पिछले वाले हिस्से पर, पीठ पर। कंटों पर दस्ताने पास ही रख लिए। दिया सलाई को तकिए के नीचे टटोला। तीन दफ़ा आयतल कुर्सी पढ़ी और दिल में निहायत ही नेक इरादा करके सो गए। अब इतना तैयारी करके रात में सोए हैं मुसन्निफ कि सुबह उठ के हमें सुबह जल्दी जागना हो और सुबह पढ़ना भी है। सुबह लाला जी की पहली दस्तक के साथ ही आँख खुल गई। निहायत खंजा पेशानी के साथ लिहाफ कि एक खिड़की में से इनको गुड मॉर्निंग का निहायत बेदाराना लहजे में खांसा। लाला जी मुतमईन होकर वापस चले गए। अब क्या किया उन्होंने? बहुत ही खंजा पेशानी के साथ उन्होंने सर निकाला लिहाफ से और लाला जी को गुड मॉर्निंग कहा। और ऐसा बेदाराना लहजे में लीजिए, ऐसा इस लहजे में जागे कि हम बिल्कुल जाग चुके हैं, इस तरह खांसे। तो लाला जी क्या हो गए, मुतमईन हो गए और वापस चले गए। हमने अपनी हिम्मत और उलुल अज़मी को बहुत सराहा। हमने अपनी हिम्मत को सराहा कि अरे यार हम भी तो बड़े हिम्मत वाले हैं। और उलुल अज़मी माने होता है हिम्मत और हौसला। अपने अंदर को हिम्मत और हौसला को हमने बहुत सराहा कि आज तो हम फ़ौरन ही जाग गए। दिल से का कहा कि दिल भैया सुबह उठना हो तो महज ज़रा सी बात है, हम तो यूं ही इससे डरा करते थे। दिल ने कहा और नहीं तो क्या, तुम्हारे यूं ही औसान ख़ता हो जाया करते हैं। हमने कहा सच कहते हो यार, यानी अगर हम सुस्ती और कसालत को ख़ुद अपने करीब ना आने दें तो इनकी मजाल क्या है कि हमारी बाकायदगी में खलल अंदाज हों। अब मुसन्निफ़ इंसान के जो कुदरती ये है, जो अंदर की ताकत है उसकी बात कर रहे हैं। इंसान के अंदर बहुत ताकत है, इंसान अपनी सुस्ती को अगर दूर कर दे, कसालत को दूर कर दे तो वो आराम से उठ सकता है, लेकिन इंसान ऐसा करता नहीं है। और क्या कह रहे हैं कि हमारे अंदर इस वक्त कसालत को ख़ुद अपने करीब ना आने दें, यानी सुस्ती और कसालत को अपने करीब नहीं आने दें तो हमारी जो है बाकायदगी में खलल अंदाज कोई नहीं हो सकता है। इस वक्त लाहौर में हज़ारों ऐसे काहिल लोग हैं, होंगे जो दुनिया और माफियाए से बेखबर नींद के मज़े उड़ाते होंगे। और एक हम हैं कि अदाए फ़र्ज़ की खातिर नहायत शगुफ्ता तबी और गुंचा दहनी से जाग रहे हैं। मुसन्निफ़ अपनी तारीफ़ कर रहे हैं कि एक हम हैं, सारे लोग तो सोए हुए हैं, लेकिन एक हम हैं कि फ़र अदाए फ़र्ज़ यानी फ़र्ज़ की अदायगी के खातिर क्या नहायत शगुफ्ता तबी यानी खुश मिजाजी के साथ और मुस्कुराते हुए अंदाज में जागे हैं। गुंचा दहनी यानी बड़े मुस्कुराते हुए अंदाज में जागे, जाग गए हैं। भाई क्या बरखुरदार और सादत आसार वाक़ हुए हैं। बरखुरदार किसको कहा जाता है? जो बहुत जो बहुत अच्छा बच्चा हो, नेक बच्चा हो। बरखुरदार और सादत आसार वाक़ हुए हैं। नाक को सर्दी से महसूस होने लगी तो उसे ज़रा यूं ही सा लिहाफ की ओट में कर लिया और फिर सोचने लगे, खूब तो हम आज क्या वक्त पर जागे हैं, बस ज़रा इसकी आदत हो जाए तो बाकायदा, बस ज़रा इसकी आदत हो जाए तो बाकायदा कुरान मजीद की तिलावत और फजर की नमाज भी शुरू कर देंगे। आखिर मज़हब सबसे मुक़द्दम है, यानी मज़हब सबसे आगे है। हम भी क्या रोज़ बरोज़ इल्हाद की तरफ माइल हुए जाते हैं, होते जाते हैं, यानी अपने मज़हब से पीछे हो रहे हैं। ना खुदा का डर, ना रसूल का खौफ। समझते हैं कि बस अपनी मेहनत से इम्तिहान पास कर लेंगे। अकबर बेचारा यही कहते कहते मर गया। अब यहाँ पे जो अकबर का जिक्र है वो अकबर इलाहाबादी हैं। अकबर इलाहाबादी भी बहुत तंज़िया नज़म और तंज़िया शायर हैं। उन्होंने लिखा है, उनकी तंज़िया शायरी एक लाइन सुनाते हैं कि लिखा पढ़ना पड़ा है टाइप का, पानी पीना पड़ा है पाइप का, पेट चलता है आँख आई है, शाह एडवर्ड की दुआई है। तो ये अकबर इलाहाबादी की नज़म का एक शेर है। अकबर बेचारा यही कहते कहते मर गया, मगर हमारे कान पर जूं तक ना रहेगी। लिहाफ कानों पर सरक आया तो गोया आज हम और लोगों से पहले जागे हैं, बहुत पहले। क्या बात है। खुदाबंदा ने कॉलेज भी किस कदर सुस्त हैं। हर एक मुस्तैद इंसान को छः बजे तक कतई जाग उठना चाहिए। समझ में नहीं आता कि कॉलेज सात बजे क्यों ना शुरू हुआ करे। लिहाफ सर पर। बात यह है कि तहज़ीब जदीद हमारी तमाम आला क़ुव्वतों को बेखकनी कर रही है। अब बात यह है, अब क्या हुआ, लिहाफ सर पर है। अब सोचने की जो तहज़ीब जदीद है, यानी कि जो नई तहज़ीब है, वो हमारी जो तमाम आला क़ुव्वतों को, जो हमारी क़ुव्वत है बेखबनी, यानी इसे कि इसको काट कर रही है। ऐश पसंदी रोज़ बरोज़ बढ़ती जाती है। आंखें बंद तो अब छः बजे हैं, तो गोया तीन घंटे मुतवातिर मुताला किया जा सकता है। मुसन्निफ़ सोच रहे हैं कि अभी तो छः बजे हम तीन घंटा लगातार पढ़ सकते हैं। सवाल सिर्फ ये है कि पहले कौन सी किताब पढ़ें, शेक्सपियर या वर्ड्सवर्थ। मैं जानूँ शेक्सपियर बेहतर होगा, इसकी अजीम शान तसानीफ़।
में खुदा की अज़मत के आसार दिखाई देते हैं। शेक्सपियर क्या है? अंग्रेज़ी के मशहूर शायर हैं, जो फितरत के ऊपर लिखते हैं, जो खुदा की कुदरती चीज़ पर लिखते हैं। तो खुदा की अज़मत के आसार दिखाई देते हैं और सुबह के वक्त अल्लाह मियाँ की याद से बेहतर क्या चीज़ हो सकती है। फिर ख्याल आया कि दिन को जज्बात के महशरिस्तान से शुरू करना ठीक फ़लसफ़ा नहीं है, वर्ड्सवर्थ पढ़ें। फिर ख्याल आया कि चलो वर्ड्सवर्थ को पढ़ते हैं, इसके अवराक में फितरत को सुकून और इत्मीनान मुयस्सर होगा और दिलो दिमाग नेचर की खामोश दिलावेज़ियों से हल्के हल्के लुत्फ़ अंदोज़ होंगे। लेकिन शेक्सपियर नहीं, वर्ड्सवर्थ ही ठीक रहेगा। मगर शेक्सपियर हैमलेट, लेकिन वर्ड्सवर्थ, हैमलेट क्या है? शेक्सपियर के ड्रामे का नाम है। लेडी मैकबेथ, लेडी मैकबेथ क्या है? शेक्सपियर के ड्रामे का नाम है। दीवानगी, सब्ज़ा ज़ार, बाद बहारी, सैद हवस, कश्मीर में आफत का परकाला। हम्म, ये मुअम्मा फ़लसफ़े ही से ताल्लुक़ रखता है कि फिर जो हमने लिहाफ से बाहर सर निकाला और वर्ड्सवर्थ पढ़ने का इरादा किया तो वही दस बज रहे थे। इसमें नामालूम क्या भेद है। कॉलेज हॉल में लाला जी मिले, कहने लगे, मिस्टर सुबह मैंने आपको आवाज़ दी थी, आपने कोई जवाब ना दिया। मैंने ज़ोर का कहा कहा लगा कर कहा, ओहो लाला जी याद नहीं, मैंने आपको गुड मॉर्निंग कहा था, मैं तो पहले ही जाग रहा था। बोले, वो तो ठीक है, लेकिन बाद में, इसके बाद कोई सात बजे के करीब मैंने आपसे तारीख पूछी थी, आप बोले ही नहीं। हमने निहायत ताज्जुब की नज़रों से उनको देखा, गोया वो पागल हो गए हैं। और फिर मुतय्यन चेहरा बनाकर, फिर मतीन चेहरा बनाकर माथे पर तेवरी चढ़ाई और गौर फ़िक्र में मसरूफ़ हो गए। एक आध मिनट तक हम इस तअम्मुक़ में रहे, फिर यकायक एक महबूबाना अंदाज से मुस्कुरा कर कहा, यानी एक शर्माते हुए मैंने मुस्कुराया और कहा, हाँ ठीक है ठीक है, मैं उस वक्त ऐ नमाज पढ़ रहा था। लाला जी मरूब से होकर चल दिए और हम अपने ज़ाहिद इत्तक़ा की मस्कीनी में सर नीचे डाले कमरे की तरफ चले आए। और ज़ाहिद इत्तक़ा की मस्कीनी यानी कि उनको क्या हुआ, अंदर से तो ये लग रहा था कि हम झूठ बोले हैं, तो उन्हें क्या हुआ, अंदर से लगा कि मैं तो झूठ बोल रहा हूँ और गुनाह से गुनाह कर रहा हूँ, तो इसकी मस्कीनी उनके चेहरे पर आ गई और क्या हुआ, सर नीचे डाले कमरे में चले हैं। अब ये हमारा रोज़मर्रा का मामूल हो गया। जागना नंबर एक छः बजे, जागना नंबर दो दस बजे। इस दौरान में लाला जी आवाज़ दें तो नमाज।
भूखे बैठे थे यानी बस इंतज़ार में थे कि मौका मिले और वो अपना काम करें। नाबेकार यानी जो किसी काम के लायक ना हो। हम खुरमा व हम सवाब यानी किसी चीज़ से बैक वक्त दो फ़ायदे हासिल करना। बरसबील तज़किरा यानी तज़किरे के तौर पर बातों बातों में। सहर खेज़ यानी सुबह सवेरे जागने वाला। जल तरंग एक बाजा पानी से भरी बहुत सी प्यालियों से जिन पर हल्की छड़ी की ज़रब लगाकर राग पैदा किया जाता है। पेंडुलम कहते हैं अंग्रेज़ी। अंग्रेज़ी लफ्ज़ है ये दीवार घड़ी का लटकन। किस्मत ख्वाबीदा यानी सोई हुई किस्मत बदनसीबी। जिलाना यानी ज़िंदा करना। कुम कहते हैं, कुम अरबी लफ्ज़ है, उठ। कुम का मतलब उठ। हज़रत ईसा मुर्दों को कुम बिज़निल्लाह उठ, अल्लाह के हुक्म से कहकर ज़िंदा कर दिया करते थे। अल्लाह ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम को मुर्दों को जिलाने की कुव्वत दी थी। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम क्या कहते थे? कुम इज़निल्लाह यानी उठ अल्लाह के हुक्म से। अहले ज़ौक़ अदब को ज़ौक़ रखने वाले, अदब को समझने और पसंद करने वाले। सुबह काजिब यानी सुबह के उजाले से पहले की हल्की रोशनी। खुदाई फौजदार ऐसा शख्स जो दूसरों के काम में खामखा और बेदखल बेवजह दखल दे। क़ुव्वत इरादी किसी काम का इरादा करने के बाद उसे कर डालने की क़ुव्वत। बरखुरदार प्यारी औलाद यानी बहुत नेक लड़की या लड़का, आमतौर पर अच्छे लड़कों को प्यार से बरखुरदार कहते हैं। इकबालमंद खुशबख्त। अकबर से मुराद अकबर इलाहाबादी जो उर्दू के मशहूर तंज़िया व मज़ाहिया शायर थे। अदम तशद्दुद, ताकत का इस्तेमाल ना करना, वारिद होना यानी आना पहुंचना, अरमान अंगेज़ अरमानों को उभारने वाला, तख्ती यानी साइज़, वरक़ की लंबाई चौड़ाई। इज़्तिराब कहते हैं परेशानी, बेचैनी, उलझन को, लग़ो यानी फजूल, बेमानी। कलमा शहादत मज़हब इस्लाम में दूसरा कलमा जिसमें गवाही दी जाती है कि अल्लाह एक है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके बंदे और रसूल हैं। असल अरबी कलमा है अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु रसूलुहु। तमानियत कहते हैं इत्मीनान, तसल्ली को। जादू बयानी, बयान की खूबी जो जादू का असर रखती हो। आयतल कुर्सी कुरान शरीफ की एक मशहूर आयत जो आम तौर पर खौफ या घबराहट के मौके पर पढ़ी जाती है कि दिल मजबूत हो जाए और ख़तरा दूर हो जाए। उलुल अज़मी कहते हैं हिम्मत व हौसला को आसान ख़ता होना यानी होश जाता रहना, परेशान होना, कसालत यानी काहिली, सुस्ती। दुनिया और माफिहा यानी अरबी में अरबी लफ्ज़ है दुनिया में जो कुछ है। शगुफ्ता तबी यानी खुश मिजाजी, गुंचा दहनी कली की तरह मुँह होना, खुश मिजाज होना। सादत असार यानी जिसकी बातों से सादत ज़ाहिर होती है। तिलावत पढ़ना, ख़ासकर कुरान मजीद का पढ़ना। इल्हाद यानी खुदा का इनकार करना। मुस्तअद यानी तैयार, होशियार। फितरत यानी इंसान की इंसान की तबीयत, मिजाज।
नेचर अंग्रेज़ी वर्ड है। ये अंग्रेज़ी लफ्ज़ फितरत और कुदरत दोनों के लिए यकसा बोला जाता है। शेक्सपियर क्या है? विलियम शेक्सपियर अंग्रेज़ी के सबसा, अंग्रेज़ी का सबसे बड़ा ड्रामा निगार और शायर। वर्ड्सवर्थ, विलियम वर्ड्सवर्थ अंग्रेज़ी का मशहूर शायर जो फितरत का दिलदादा था। हैमलेट शेक्सपियर का एक ड्रामा है। लेडी मैकबेथ शेक्सपियर के ड्रामे में मैकबेथ की बीवी। बेखकनी करना यानी जड़ से उखाड़ फेंकना, अजमत यानी बड़ाई। सैद हवस उर्दू ड्रामा निगार आगा हश्र के एक ड्रामे का नाम। तमक यानी गहराई। महबूबा यानी महबूबाना यानी शर्माते हुए। ज़हद कहते हैं गुनाहों से दूर रहना, इत्तका डरना, खासकर खुदा से डरना। ज़ाहिद इत्तका की मस्कीनी यानी गुनाहों से बचने और खुदा से डरने के नतीजे में पैदा होने वाला जज़। यहाँ यह फ़करा तंजिया है। रवायत रिवायत की जमा यानी कही हुई बात, वो बात जो शुरू से चली आ रही हो। आइए पढ़ते हैं गौर करने की बात। इस मजमून में काहिलों और दिल लगाकर ना पढ़ने वालों पर तंज है, जो मज़ा में भी शिद्दत पैदा करता है और हमें गौर ख़ौज़ गौर ख़ौज़ की तरगीब भी देता है। गीदड़ की मौत आती है तो शहर की तरफ भागता है, ये कहावत है और उस मौका पर बोली जाती है जब कोई ऐसा कदम उठाए जिससे मुसीबत को दावत मिलती हो। सुबह सादिक सूरज निकलने से पहले का वक्त है कि जब आसमान पर उजाला फैलने लगता है, उससे पहले भी एक सुबह सुबह काजिब होती है। हम खुरमा व हम सवाब एक फ़ारसी कहावत है। मजहबी महफिलों में अक्सर खुरमा एक तरह की मिठाई या खजूर तकसीम होती है और ऐसी महफिलों में जाने से सवाब भी मिलता है, यानी इसे नेकी में शुमार किया जाता है। लिहाजा हम खुरमा व हम सवाब के माने हुए किसी मजहबी महफिल में जाएं तो खुरमा भी मिलता है और नेकी भी लिखी जाती है, यानी दो फ़ायदे हासिल हुए। इस मायने में हम आम के आम गुठलियों के दाम और एक पंथ दो काज भी बोलते हैं। बिस्तरे में दाखिल हो गए, यहाँ बिस्तर की जगह बिस्तरा करार देकर इससे बिस्तरे में बना लिया गया है। बिस्तर की जगह बिस्तरा अब बहुत कम बोलते हैं, लेकिन पहले बहुत आम था। मीर का शेर है, बिस्तरा था चमन में चूं बुलबुल, नालाए सरमाए तवक्कल था। जज्बात का महशरिस्तान का मतलब है वो जगह जहाँ जज्बात ने हशर बरपा हशर बपा कर रखा हो, यानी कि दिल।
पितरस खूबसूरत फ़क़रे लिखने में भी अपना सानी नहीं रखते। ये फ़क़रे मुलाहिज़ा कीजिए। गिलास जल तरंग की तरह बजने लगा, शगुफ्ता तबी और गुंचा दहनी से जाग रहे हैं। ये सब जो फ़करा है ये सब समझने के लायक है। ये सब जैसे गिलास जल तरंग की तरह बजने लगा, शगुफ्ता तबी और गुंचा दहनी से जाग रहे थे, यानी बिल्कुल मुस्कुराते हुए जाग रहे थे खुशमिजाजी के साथ। और इन दोनों फ़करों में गिलास और जल तरंग और गुंचा और शगुफ्ता में मुनासबत है। अब अगली वीडियो में आपको मैं सवाल जवाब और इसका ख़ुलासा पढ़ाऊँगी और बाकी अमली सरगर्मियाँ भी बताऊँगी। ठीक है बच्चों, अगर आपको पसंद आए तो एक लाइक करें और अपने दोस्तों को ये वीडियो ज़रूर शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो एक सब्सक्राइब ज़रूर करें। अल्लाह हाफिज़।